नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel KRISHIKA Online Classes में स्वागत है। साथियों, जैसा आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि प्रधानाध्यापक बनेंगे reporting officer. जी हाँ, अभी तक हम जो सीएल लेते थे उसके लिए reporting officer बीईओ महोदय थे, किंतु ऐसा संज्ञान में आया कि शिक्षकों द्वारा ली जाने वाली सीएल अप्रूव्ड नहीं हो पाती थी, क्योंकि बीईओ महोदय के पास भी बहुत सारे काम होते थे। ये संभव नहीं है कि इत-, इतने स्टाफ, इतने टीचरों की वो रोज़ अप्रूवल देख देते रहे। इसको ध्यान में रखते हुए एक ये चेंज हुआ है कि अब चार सीएल अगर आप लगातार लेते हैं तो उसके लिए प्रधानाध्यापक ही reporting officer नियुक्त होगा। जी हाँ, यदि चार सीएल के बाद, यानी लगातार चार सीएल के बाद अगर पाँच सीएल किसी को लगातार चाहिए है तो वह अप्लाई तो करेगा प्रधानाध्यापक के लिए, reporting officer के लिए, लेकिन प्रधानाध्यापक जो reporting officer होगा वो उस सीएल को फॉरवर्ड कर देगा अपने बीईओ के लिए। अब ये reporting officer किस प्रकार से बनाएंगे, किस प्रकार से नई विधि से हम सीएल लेंगे और प्रधानाध्यापक उस सीएल को कैसे अप्रूव्ड करेगा, कैसे फॉरवर्ड करेगा, ये पूरी जानकारी आज हम अपने इस वीडियो के माध्यम से लाए हैं। इसलिए इस वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखिए और पूरी देखिएगा। आपको इस वीडियो के बाद किसी भी अन्य वीडियो या किसी अन्य से किसी भी तरीके की पूछताछ करने की आवश्यकता नहीं होगी। ये मेरा पूरा आश्वासन है आपके लिए। और हमारी वीडियो देखने से पहले मैं पुनः अपने भाई बहनों से निवेदन करना चाहता हूं कि जिस प्रकार से आपके मोबाइल में बहुत सारे ऐप पड़े होंगे, विभाग के पड़े हैं, आप सोशल मीडिया वाले पड़े होंगे, केवल हम मैं ये नहीं कहता हूं कि आप मेरा कोई ऐप नहीं है, बस मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। ये आपके डिपार्टमेंट का, आपके अपने आए, ये आपका अपना चैनल है जो आपको आपकी महत्वपूर्ण से महत्वपूर्ण जानकारी उपलब्ध कराता रहेगा। इसलिए आज ही इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए, जिससे कि हमारी जो भी वीडियो हम अपनी अपलोड करें यूट्यूब पर, वो आपके मोबाइल पर उसका नोटिफिकेशन आ जाए। आइए देखते हैं सीएल की पूरी प्रोसेस। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं हम reporting officer की। जी हाँ साथियों, सबसे पहले हम अपना reporting officer ही चेंज करेंगे। आप देख रहे हैं जब जहाँ जनरल जो मीनू है, इस मीनू पर आप देख रहे हैं लिखा है अपडेट reporting officer. जी हाँ, इस पर हम जब क्लिक करेंगे अपडेट reporting officer पर, तो आपके सामने ये स्क्रीन आएगी, क्योंकि ऑलरेडी हमारे पास reporting officer मौजूद है, इसलिए यहाँ पर देखिए लिखा हुआ आएगा आपका जो प्रेजेंट में reporting officer है वो, और साथ में ही लिखा है ऊपर ऐड ए reporting officer, क्योंकि अब हमें अपने प्रधानाध्यापक को reporting officer बनाना है, इसलिए हम यहाँ पर ऐड ए reporting officer पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही हमारे सामने इस प्रकार की विंडो आएगी, जिसमें हम क्विक सर्च पर क्लिक लगा हुआ है और सीधे हम ऑनलाइन सर्विस पर सिलेक्ट करेंगे और इसमें सिलेक्ट क्या करेंगे, लीव को। लीव को सिलेक्ट करेंगे और अपने प्रधानाचार्य जी का जो प्रधानाध्यापक है उनका जो Manav sampada कोड है वो यहाँ पर टाइप करेंगे और उसे सेव करेंगे। और जैसे ही हम यहाँ पर सेव का ऑप्शन करेंगे, ऊपर लिख के आ जाएगा, देखिए आप, data has been successfully updated. इस प्रकार से आपका प्रधान, आपके जो प्रधानाध्यापक है वो reporting officer में नियुक्त हो जाएंगे। ये तो बात हो गई हमारे reporting officer चेंज करने की। हमने reporting officer बना लिया अपने प्रधानाध्यापक को। इसके बाद अब बारी आती है कि हम अब सीएल लेने में भी कुछ अपडेट हुए हैं, आइए उस पर अब दृष्टि डालते हैं। ये देखिए, ये वो पेज है जहां पर हम ऑनलाइन जो लीव लेते हैं, अप्लाई लीव करते हैं, माई लीव पे जाके अप्लाई लीव। तो आप देख रहे हैं अब ये नया फॉर्मेट आ गया है। इस फॉर्मेट में कुछ चीज़ें बढ़ाई गई है और जो आप लिखे हुए के लाल जो स्टार देख रहे हैं, ये लाल स्टार वो कंपलसरी फील्ड होती है जिसको भरना अनिवार्य होता है, यानी आप इसमें भरे बिना इसको सबमिट नहीं कर सकते हैं। और बाकी जो है वो ऑप्शनल होती है, आप इसको भर भी सकते हैं और नहीं भी भरेंगे तो भी आपकी लीव एक्सेप्ट हो जाएगी। जैसे लीव टाइप में आप सीएल ले रहे हैं तो सीएल के लिए अप्लाई करेंगे तो सीएल लिखेंगे, सिलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पर फ्रॉम डेट टू डेट अपनी जो भी सीएल होगी उस डेट को सिलेक्ट करेंगे। और यहाँ पर लिखा है नंबर ऑफ प्रीफिक्स हॉलीडेज। जी हाँ, यहाँ वो हॉलीडे लिखे जाएंगे जो आपकी सीएल लेने से पहले के हैं। मान लीजिए आप सीएल लेना चाहते हैं 28 दिसंबर की। जी हाँ, 28 दिसंबर यानी सोमवार की। सोमवार को जब हम सीएल ले रहे हैं तो प्रीफिक्स सोमवार से पहले क्या आ रहा है, संडे आ रहा है, तो हम प्रीफिक्स में एक भरेंगे, क्योंकि एक अगर उसके अलावा भी अगर कोई छुट्टी है, शनिवार को भी छुट्टी है, तो हम यहाँ पर दो भर देंगे। यानी जहाँ से जब हम सीएल स्टार्ट कर रहे हैं उस सीएल स्टार्ट डेट से पहले अगर जितनी भी छुट्टियां हैं लगातार पड़ रही है वो हम लिखेंगे। उसके बाद है सफिक्स। सफिक्स वो छुट्टियां लिखी जाती है, मान लीजिए हमने शनिवार को छुट्टी ली है और अब हम ज्वाइन कब करेंगे, संडे तो बीच में पड़ेगा, फिर हम मंडे में ज्वाइन करेंगे। तो मंडे ज्वाइन करेंगे तो सफिक्स यानी सीएल ली थी हमने सैटरडे की, तो हम सफिक्स में एक भरेंगे, संडे के लिए एक भर देंगे तो सफिक्स हो जाएगा एक। और फिर एक ग्राउंड विच, ये जो आप पोर्ट अपना एम स्थापना से लेते हैं तो उसमें कई ऑप्शन भी बन के आते हैं कि आप पर्सनल ले रहे हैं, किस टाइप से लीव ले रहे हैं, वो लिखी जाती है। और यहाँ पर फिर हम सबमिट कर देंगे। अगर आपने एप्लीकेशन लिखी हुई है तो आप उस एप्लीकेशन को भी यहाँ पर अटैचमेंट कर सकते हैं, अन्यथा ये ऑप्शनल है, आप डायरेक्ट इसको सबमिट कर सकते हैं। अगर आप सबमिट करेंगे तो वो सबमिट हो जाएगा। जैसा मैंने बताया, जो लाल स्टार वाली फील्ड्स होती वो कंपलसरी होती है, उनको आप भरे बिना सबमिट नहीं कर सकते हैं। तो इस प्रकार से ये हमारा प्रोसेस हो गया सीएल लेने का। जी हाँ, हमने सीएल ले ली, reporting officer बना लिया और उसके बाद सीएल ले ली। अब काम आता है प्रधानाध्यापक का कि वो इसे अप्रूव्ड किस प्रकार करेंगे। तो उसके लिए भी इसी वीडियो व्यवस्था है। आइए देखते हैं कि हमारी लीव को प्रधानाध्यापक अप्रूव्ड कैसे करेंगे। साथियों, अगर आपके विद्यालय में प्रधानाध्यापक जानकारी नहीं रखते हैं इसकी, तो आप उन्हें बताएं कि किस प्रकार से आपकी लीव को वो अप्रूव्ड करें, उनको भी दिखाएं और उन्हें समझाएं।
ये देखिए, जो प्रधानाध्यापक है वो जाएंगे अदर लीव में। अदर लीव ऑप्शन में आता है, पहला ही है व्यू पेंडिंग रिक्वेस्ट। साथियों, जैसे ही व्यू पेंडिंग रिक्वेस्ट पे क्लिक करते हैं तो आप नीचे देख रहे हैं इस तरीके की ये पट्टी आ जाती है और जहाँ पर जैसे एम्प्लॉई का फुल नेम होगा, लीव रेफरेंस नंबर है, किस डेट से किस डेट तक ली है वो लिखा होगा और यहाँ पर लिखा है व्यू एक्शन। तो प्रधानाध्यापक जो है वो क्लिक करेंगे इस व्यू पर। इस व्यू पे जैसे ही वो क्लिक करेंगे उनके सामने इस प्रकार का पेज ओपन होगा, यानी सारी लिखी नाम लिखा होगा, लीव लिखी होगी, सब कुछ लिखा होगा और साथ में ही पिछले चार महीने की जो शिक्षक द्वारा लीव ली गई है उसकी भी डिटेल लिखी होगी। जैसे लिखा हुआ है टिल डेट, यानी सितंबर तक अब तक उसने टीचर ने आठ सी एल ले चुका है। और जो टेक एक्शन है, टेक एक्शन में तीन ऑप्शन है। सबसे पहला है अप्रूव्ड, दूसरा रिजेक्ट और तीसरा फॉरवर्ड। जी हाँ साथियों, तो जो हेड है, जो प्रधानाध्यापक है, वो अप्रूव करेंगे इसको। और इसी पेज में नीचे देखिए और भी सारी जानकारी होती है शिक्षक की, कि शिक्षक की अभी तक कितनी लीव ली हुई है, कितनी उसकी बची हुई है, और यह उसका स्टेटस भी आता है कि ये भी पेंडिंग है। तो अप्रूव्ड होगा सीधे सबमिट कर देगा, कोई दिक्कत ही नहीं है। रिजेक्ट है तो रिजेक्ट में उसको वो रीज़न भी लिखना होगा कि वो रिजेक्ट क्यों कर रहे हैं, उसका रीज़न भी आप बताएंगे। और जो फॉरवर्ड है, यानी अप्रूव्ड हो सकती है तो अप्रूव्ड करेंगे, रिजेक्ट करनी है तो उसका रीज़न देंगे। और फॉरवर्ड के लिए अपने बीईओ, देखिए फॉरवर्ड के लिए एक अलग विंडो खुल जाएगी। जैसे ही फॉरवर्ड ऑप्शन टेक एक्शन में फॉरवर्ड लेंगे, उसमें फिर ऑप्शन आएगा, स्टेट चुनेंगे, अपना डिस्ट्रिक्ट चुनेंगे, सिलेक्ट ऑफिस यानी जो जिस ब्लॉक का है वो ब्लॉक, और सिलेक्ट न्यू reporting officer यानी जो हमारे बीईओ महोदय है उनको सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर फॉरवर्ड कर देंगे। इस प्रकार से जो शिक्षक द्वारा ली गई सील है उसको हम फॉरवर्ड कर देंगे अपने बीईओ को।
तो देखा साथियों कि किस प्रकार से हमारी ये पूरी प्रक्रिया समाप्त हुई, हमारी सीएल पूर्ण हुई। अब ये प्रधानाध्यापक का उत्तरदायित्व है कि वह अपने सहायक अध्यापकों हो, शिक्षा मित्र, अनुदेशक, इन सबको ये कहे, वो अपने को reporting officer बनवाए और उनकी नियमित देखता रहे और साथ ही साथ उसको अप्रूव भी करे। जो सीएल ली जा रही है उनको अप्रूव्ड करना अब प्रधानाध्यापक की ज़िम्मेदारी है। इसको उन्हें बिल्कुल ईमानदारी के साथ निभाना है। तो देखा साथियों, हमारी वीडियो आपको कैसी लगी, हमारी जानकारी कैसी लगी, प्लीज़ इसको फॉरवर्ड ज़रूर कीजिएगा, अपने और साथियों में शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि जब ये शेयर होकर के सब हमारे भाई बहनों तक पहुंचेगी तभी हमारी इस वीडियो का सार्थक अर्थ निकलेगा। तो मैं समझूँगा कि हाँ, मेरा जो ये प्रयास है वो सफल रहा आप तक अपनी जानकारी ये सब पहुंचाने का। और आगे भी हम ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारी आप तक लाते रहेंगे। आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिएगा। नमस्कार।